तो ये जो प्रधानमंत्री जी बोले हैं कि अन्य लोग जो समाजवाद का नाम लेके राजनीति कर रहे हैं, वो एक्चुअली में परिवारवाद है। Bihar इसका एग्जाम्पल है, यूपी में इसका एग्जाम्पल है, पूरा का पूरा परिवार ही समाजवाद है। लेकिन Nitish Kumar जी के लिए पूरा Bihar ही परिवार है और ये उन्होंने प्रैक्टिस में करके दिखाया है। उनके परिवार के लोग को हमको लगता है कोई नाम भी नहीं जानता होगा, राजनीति तो छोड़ दीजिए। तो ये जबकि 16 साल से Bihar में और 5 साल केंद्र में अटल जी की सरकार में मंत्री रहे, 20-21 साल से जो सत्ता के शीर्ष पे बैठे हुए हैं और एक साधु का जिंदगी जिए, परिवार का कोई लोग को कोई जानता नहीं है। इससे बड़ा एग्जाम्पल मेरे ख्याल से, और वो सच है कि लिविंग जो लोग हैं, जो आज के डेट में आ, मैं जो देश में देखता हूं, प्रॉब्ली शायद अकेले प्रैक्टिस में, में समाजवाद को करने वाले Nitish Kumar अकेले आदमी।
आ, उन्होंने ये भी कहा कि आ, जिस तरीके से सर कयास लगाए जा रहे थे, जो यहाँ पे गठबंधन में रह के कुछ नेता एक दूसरे को बयान देते हैं, कहीं ना कहीं हमें लगता है कि विराम लग गया है, क्योंकि प्रधानमंत्री जब इतनी तारीफ कर रहे हैं तो।
नहीं, देखिए, ये एक लंबा अलायंस रहा है, थोड़ा इसका बैकग्राउंड भी समझना पड़ेगा। और लंबे काल काल से JDU बीजेपी बीच का कुछ समय छोड़ दीजिए, एक साथ काम किए हैं। इनके नीचे से वर्कर से लेके ऊपर तक का समन्वय बहुत लंबे काल से रहा है, तो इसलिए एबरेशन रहता है, कुछ बातें आती रहती है, लेकिन इस अलायंस में कहीं कोई समस्या नहीं है। और 2025 तक बिल्कुल ये mandate Bihar के जनता ने नीतीश जी के नाम पर 2020 में NDA के मुख्यमंत्री के प्रत्याशी Nitish Kumar जी थे, उनका चेहरा पे हम लोग चुनाव लड़ने गए और प्रधानमंत्री से लेके और सारे लोग चुनाव प्रचार करने आए, तो उनके नाम पर लोगों ने वोट दिया। 2025 तक बिल्कुल आराम से ये NDA सरकार चलेगी और कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है। हम लोग की प्रतिबद्धता Bihar के जनता के प्रति है।